Hello प्रिय विद्यार्थियों, आपका एक बार फिर से स्वागत है आज के इस नए वीडियो पर। यहाँ आज हम आपको कक्षा दसवीं का विज्ञान विषय का प्रैक्टिस पेपर थर्ड का आपके सभी क्वेश्चन के आंसर लेकर यहाँ पे मौजूद हैं। तो देखिए, आपका राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण 2021 का ये आपका पेपर है, आपको इसे करना अनिवार्य है। यह हर विद्यालय में आने वाले दिनों में करवा करवाए जाएंगे, इसलिए आपको इन क्वेश्चन को आपको ध्यान से रीड करना है और सभी क्वेश्चन की आपको अच्छे से तैयारी करना है यदि आप अच्छे अंक पाना चाहते हैं। तो देखिए, आपके इसमें सत्तर क्वेश्चन दिए गए हैं, इसके साथ ही आपको इसमें एक सौ बीस मिनट का यहाँ पे आपको टाइम दिया जाएगा। तो अभी आपके लिए आपको जो है चौदह तारीख से लेकर बीस तारीख तक आपके लिए पर्याप्त समय आपको मिल चुका है, क्योंकि यहाँ आपको जो है छुट्टी दी गई है, इसलिए आपको इन क्वेश्चन को अच्छे से आपको रीड कर लेना है और इसी बीच आपकी तैयारी भी हो जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। आपका यहाँ आपका जो है पहला क्वेश्चन आपका यहाँ से स्टार्ट होता है। इसमें देखिए क्वेश्चन आपका क्या दिया गया है, इन सभी क्वेश्चन को हमने पढ़ा है, पढ़ने के बाद आपके लिए आंसर तैयार करके लाए हैं। तो चलिए आपको इन सभी क्वेश्चन के आंसर आपको अच्छे से कॉपी पर लिख लेना है। क्वेश्चन क्या दिया है पहला नंबर पर, दो समान कागजों को मोड़कर एक उल्लू और एक व्हेल मछली का मॉडल बनाया गया है, जैसा कि नीचे दिखाया गया है। आपको इसमें क्या बताना है, दोनों मॉडल में कौन सी चीज समान रहेगी, आपको ये बताना है। क्या इसका वजन समान रहेगा, पदार्थ समान रहेगा या पृष्ठीय क्षेत्रफल, आपको बताना है। तो देखिए आपका जो है इसमें आपको बताना है, इसमें इसके आधार पर। अब देखिए आपको इसमें समझने वाली बात क्या है कि देखिए ये तो बना हुआ कागज का है, तो कागज एक ही कागज का बना हुआ है, एक ही समान का, तो आपको इसे बताना पड़ेगा भाई क्या इसका आपका जो कागज तो समान रहने वाला है, ठीक है, यानी इसका आपका क्या है वजन भी समान रहेगा और ये पदार्थ यानी कागज आपका समान रहने वाला है। तो आपको इसमें आंसर देखना पड़ेगा, यानी आपका पहला भी सही होगा और आपका दूसरा, लेकिन आपका पृष्ठीय क्षेत्रफल अलग हो जाएगा, ठीक है। इसलिए आपको आंसर इसमें लगाना है आपको बी नंबर पर, केवल वजन और इसमें पदार्थ आपका सही आंसर होगा। इसके बाद चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड में चलते हैं। यहाँ आपका क्वेश्चन दिया गया है, आसमा इस कथन को जांचना चाहती है कि मकड़ी के जाल के वाला रेशम तंतु स्टील से बने तंतु से मजबूत होता है, दोनों की मजबूती की तुलना में करने के लिए उसे तंतुओं के किस भौतिक गुण को स्थिर रखना होगा। तो आपको आंसर क्वेश्चन नंबर आपका दो का करना है, ए नंबर, यानी आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, व्यास हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड में देखिए यहाँ पे इनमें से किसका आकार सबसे बड़ा होता है, एक राइबोसोम का या फिर स्वर्ण का एक परमाणु या एक जानवर की कोशिका या पानी का एक अणु। आपको क्वेश्चन नंबर थ्री में आंसर लगाना है, यहाँ पे एक जानवर की कोशिका आपको बताना है, ये आपका सबसे बड़ा होगा, यानी आपका बी में यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पे चौथा दिया है, क्या दिया है, पृथ्वी शनि और गुरु की सतह पर लोहे के एक किलोग्राम टुकड़े के बारे में इनमें से कौन सा कथन सही होगा। तो आपको इसमें आंसर करना है, आपको यहाँ पे उसमें मौजूद कणों की संख्या समान होगी, आपका ये करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर आपका नेक्स्ट यहाँ पे दिया है, आपको इसमें क्वेश्चन क्या दिया गया है, सलमान को पता था कि जो सतहें बाष्प में ठंडी होती हैं बाष्प उन पर संघनित हो जाती है। गर्म पानी से नहाने के बाद उसमें देखा गया कि बाथरूम में कई जगहों पर जल बाष्प संघनित हो गई है। इस चित्र में बाथरूम के कुछ सामान दिखाए गए हैं, तो आपको बताना है जल बाष्प इसमें से किन चीज़ों पर संघनित हुई हैं। आपको यहाँ पे चित्र देखना है और इसमें आपको देखना है, तो आपको इसमें आंसर जो है डी नंबर पर लगाना है, यानी आपका सभी सही हो जाएगा, पी क्यू आर एस, ये सभी आपके आंसर हो जाएगा। इन सभी में बाष्प संघनित हुई है। इसके बाद देखिए आपका क्वेश्चन नंबर छः में दिया है, इसमें मैंग्रोव पादप समुद्र के पास दलदल वाले क्षेत्र में उगते हैं। इनके बीज जमीन पर गिरने से पहले एक मूल पौधे की शाखा पर अंकुरित होते हैं। आपको क्वेश्चन ये बताना है, अंकुरण, बीज अंकुरण के इस उदाहरण से इनमें से कौन सा कथन सत्य माना जा सकता है? आपको क्वेश्चन नंबर छः में आंसर आपको लगाना है। यहाँ पे सभी बीजों को अंकुरण के लिए मिट्टी की आवश्यकता नहीं होती, यानी सी नंबर आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर आपका सातवां है। आपको इस क्वेश्चन को देखना है। साइमन ने समान गति से चलती हुई बस की खिड़की के बाहर देखा। उसने देखा कि बस के बाहर चीजें पीछे की ओर दिशा में चलती हुई दिख रही हैं। उसने खिड़की में से बिजली के खंभे पी क्यू आर देखे। आपको यहाँ पे आंसर, ये देखिए आप चित्र दिख रहा है पी क्यू और आपके ये आर है। आपको आंसर का इसमें क्या बताना है, साइमन को इनमें से कौन सा खंभे सबसे तेज गति से पीछे की ओर चलता हुआ दिखेगा? तो आपको इसमें आंसर करना है। सात का आंसर आपका ए नंबर हो जाएगा, यानी आपका पी इसका करेक्ट आंसर होगा। जो पहले होगा वही तेजी से चलता हुआ दिखाई देगा, ठीक है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पे आठ दिया है।
फिलो ट्यूटर ऐप ये टीचर के लिए भारत का एक बहुत ही सुविधाजनक ऐप है, जिसके जरिए आप महीने का बीस हजार तक कमा सकते हैं और वो भी दिन में सिर्फ चार घंटे खर्च करके। इस ऐप की सबसे अच्छी खासियत यह है कि आप स्टूडेंट को कहीं से भी और किसी भी समय पढ़ा सकते हैं अपने शेड्यूल के अकॉर्डिंग। अगर आप एक या दो टॉपिक्स में बहुत अच्छे हैं तो आप फिलो ज्वाइन कर सकते हैं और स्टूडेंट को पढ़ा सकते हैं। आप स्टूडेंट के डाउट सॉल्विंग और होमवर्क में हेल्प कर सकते हैं और आप पूरे भारत के स्टूडेंट के साथ जुड़ सकते हैं। आप सिंपली अपने मोबाइल नंबर जो कि पैन कार्ड से लिंक हो उससे जाकर रजिस्टर्ड करें। Pay out easily monthly payment with extra initiative. जितना पढ़ाओगे उतना कमाओगे। Trajectory career progression and become a part of Filo progression league.
Link description में दिया गया है, अभी जाकर Download करें। फरहाद और एक सौर कुकर बनाना चाहता है जिसमें पानी को उबाला जा सके। वह विभिन्न प्रकार के सौर कुकर के बारे में पढ़ता है, फिर तीन नए प्रकार के कुकर का चलित मॉडल बनाता है। एक एक से ज़्यादा चालू मॉडल बनाने का क्या फ़ायदा है, आपको इसका आंसर बताना है। तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी नंबर। तीनों मॉडल को एक साथ चलाकर यह देखा जा सकता है कि कौन सा मॉडल सबसे अच्छा है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पे नौ दिया है। भानु सुबह जल्दी उठकर घूम रहा था, उसने देखा कि सूर्य उसके बाईं तरफ उदय हो रहा है। दस मिनट में वह सड़क के अंत तक पहुंच गया, फिर वह मुड़कर उसी रास्ते पर चलने लगा जहां से वह आया था। जाते जाते और लौटते समय उसकी छाया किस दिशा होगी, तो आपको बताना है। इसमें आंसर क्या करना है, आपका आंसर क्वेश्चन नंबर नौ का आपका बी हो जाएगा, यानी आपका यहाँ पे बी हो जाएगा, ठीक है। यानी कि पश्चिम दिशा आपका लौटते समय भी क्या हो जाएगा, आपका दिशा पश्चिम दिशा हो जाएगा। जाते समय पश्चिम दिशा और आपका लौटते समय भी पश्चिम दिशा यहाँ पे होगा। इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन दसवां दिया है। आपको इसमें पढ़ना है कि यहाँ चार वस्तुओं के चित्र दिखाए गए हैं जिनमें से अलग-अलग प्रकार के बल काम कर रहे हैं। किस चित्र में वस्तु पर काम करने वाले सभी बल सही तरीके से दिखाए गए हैं, आपको इसमें आंसर बताना है। तो देखिए आपका ये ए है, इसके बाद बी और सी और डी बताया गया है। तो देखिए आपको इसमें आंसर करना है। दस का आंसर आपका यहाँ पे सी नंबर हो जाएगा, यानी आपको इस वाले में आपको आंसर लगाना है, ठीक है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पे ग्यारह दिया गया है। क्वेश्चन क्या दिया है इसमें? दर्द को ठीक करने वाली एक दवा कुछ समूह के मरीजों पर आजमाया गया जिन्हें लंबे समय में बहुत ज़्यादा कमर दर्द था। प्रत्येक समूह में तीस मरीज थे। तो आपको ये सभी पढ़ लेना है। पढ़ने के बाद आपको यहाँ पे आंसर बताना है कि इसमें से आपका क्वेश्चन क्या दिया गया है, इस परीक्षण को वैध बनाने के लिए क्या करना चाहिए था। तो आपको आंसर यहाँ पे ग्यारह का लगाना है। डी नंबर क्या हो जाएगा, तीसरा समूह रखकर परीक्षण करना चाहिए था जिसमें बिना दवा की गोलियां दी जाती। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पे बारह नंबर क्वेश्चन इसमें दिया है। आपको इस आकृति को पढ़ना है। पढ़ने के बाद आपको इसमें आंसर लगाना है। क्वेश्चन आपका पूछा गया है, इनमें से किस विकल्प में सतह की तरफ ऊपर जाते हुए वायु के बुलबुलों के आकार में सही रूप में आपको दर्शाया गया है। आपको इसमें आंसर लगाना है ए बी सी डी। आपको कौन सा आंसर होगा, आपको आंसर इसमें सी नंबर लगाना है, यानी कि आपका जो आंसर आपका ये हो जाएगा, ठीक है, ऊपर जाते हुए। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पे थर्टीन नंबर का दिया है। इसमें क्वेश्चन आपका दिया है, हंसा ने एक बैटरी और दो तारों की मदद से एक विद्युत बल्ब दीप्त प्रयास करने का प्रयास किया, जैसा कि नीचे दिखाया गया है, बल्ब दीप्त नहीं हुआ। आपको आंसर बताना है बल्ब दीप्त ना होने की उसके संभावित कारण को सोचा, उस कारण को जांचने के लिए एक नया बल्ब लिया जो काम कर रहा था और पूरी तरह से चार्ज हुई बैटरी भी ली थी। वह किस संभावित कारण को जांच रही थी। आपको आंसर इसमें क्वेश्चन नंबर तेरह में बताना है। आपका आंसर हो जाएगा एक तार टूटा हुआ हो सकता है। इसके बाद देखिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है यहाँ पे, आपको ये क्वेश्चन पढ़ना है। इसके बाद आपको क्वेश्चन नंबर यहाँ से आपको चौदह नंबर बताना है, ठीक है। तो देखिए आपका जो यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है, आपको इन सभी को अच्छे से पढ़ना है, रीड करना है। रीड करने के बाद आपको आंसर इसे देखकर यहाँ पे हल करना है। तो चलिए आपको हल करवाते हैं। क्या दिया है, पहली बार की तुलना में जब उसने ध्वनि की चाल को दूसरी बार मापा तब उसे संभवतः क्या पता चलता होगा। आपको इसमें बताना है, चार ऑप्शन आपके दिए हैं, तो आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा वह घट गई थी। इसके बाद देखिए आपका क्वेश्चन नंबर यहाँ पे फिफ्टीन है कि केवल आपको यहाँ पे ऊपर दी गई जानकारी के आधार पर विभिन्न पदार्थों की पदार्थ की अवस्थाओं में ध्वनि की चाल के बारे में क्या कहा जा सकता है, तो उसी को पढ़कर आपको इसमें आंसर देना है। तो आपका आंसर क्वेश्चन नंबर पंद्रह का आप यहाँ पे सी नंबर हो जाएगा, ध्वनि की चाल जो है पदार्थ की अवस्थाओं के अलावा अन्य कारकों पर भी निर्भर करता है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पे सिक्सटीन दिया है, यदि एक कांच के बॉक्स में कुछ उड़ने वाले बैलून रख कर फोड़ दिए जाए तो ध्वनि की चाल में क्या परिवर्तन होगा। आपका आंसर यहाँ पे सोलह नंबर पर ए नंबर पे लगाना है, वह बढ़ गई थी, आपको ये होगा। तो यदि आपको वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को आपको लाइक करना है, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, जिससे आपको लगातार वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो देखिए क्वेश्चन नंबर आपका नेक्स्ट क्या दिया है, यहाँ पे सत्रह नंबर क्वेश्चन यहाँ पे दिया है। आपको ये क्वेश्चन पढ़ना है, पढ़ने के बाद आपको इसे पढ़ने पूरा आपको ये पैराग्राफ यहाँ तक पढ़ना है। इसके बाद आपको बताना है उनमें से किस अपना कलाई सबसे ज़्यादा घुमानी पड़ेगी, ठीक है, किसको किसे घुमानी पड़ेगी आपको, बेटी की, जेसिका की, वहीद की, या उन सभी को अपनी कलाई समान रूप से घुमानी पड़ेगी। आपको सत्रह का यहाँ पे आंसर करना है ए नंबर, यानी कि आपको बेटी को जो है सबसे ज़्यादा कलाई घुमाने की जरूरत पड़ेगी। इसके बाद आपको जो है इसे पढ़ना है और यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है, ये पढ़ लेंगे आप। इसके बाद आपको यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है, अगर सारे ढक्कन पूरी तरह से बंद कर दिया जाए तो कौन सी बोतल खोलने में सबसे कम समय लगेगा? तो आपको इसमें देख के बताना है। यहाँ पे देखिए आपको इसमें जो है यहाँ पे ये आपको देखना पड़ेगा, खांची की बात कर रहा है तो आपको अठारह में यहाँ पे आंसर डी नंबर पे लगाना है, आपका सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे डी वाला, यानी आपका ये सही आपका आंसर होगा। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस में न्यूट्रॉन का द्रव्यमान होता है, आपको बताना है, तो उन्नीस का आपको हम बता दें यहाँ पे आपका जो है प्रोटॉन के बराबर होता है, जो आपका न्यूट्रॉन और प्रोटॉन के यहाँ पे द्रव्यमान हमेशा बराबर होता है, ठीक है। इसके बाद देखिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, आपका बीसवां नंबर क्वेश्चन यहाँ पे दिया है, डायबिटीज इंसिपिडस के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? आपको आंसर बीस में लगाना है डी नंबर, यानी आपका यह अग्नाशय की बीटा सेल से निकलने वाले इंसुलिन हार्मोन की कमी से होता है। इसके बाद आपका इक्कीसवां नंबर क्वेश्चन यहाँ पे दिया है, आपको इसको पढ़ना है, पढ़ने के बाद आपको यहाँ पे आंसर लगाना है समूह फर्स्ट और समूह सेकंड के आधार पर। तो आपको क्वेश्चन पूछा गया है समूह एक और समूह दो को लिखे गए ऑक्साइड में अंतर बताने के लिए इनमें से किस मापदंड का प्रयोग हुआ है? आपको यहाँ पे आंसर बताना है। इक्कीस का आंसर आपका बी नंबर हो जाएगा, यानी आपका यहाँ पे कौन सा हो जाएगा, धातु के ऑक्साइड और अधातु के ऑक्साइड, यहाँ पे ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका सही मापदंड होगा। इसके बाद देखिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे बाईस नंबर क्वेश्चन दिया है, आपको इसे पढ़ना है और पढ़ने के बाद आपको यहाँ पे आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन क्या दिया गया है, इनमें से किस जानवर की दृष्टि अंधेरे व उजाले दोनों स्थितियों में सबसे अच्छी होने की संभावना है? आपको यहाँ पे आंसर करना है। क्वेश्चन नंबर बाईस का आपका ए नंबर हो जाएगा, यानी कि आपका ये आपका सही आंसर होगा। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर आपका नेक्स्ट क्या है, यहाँ पे तेईस नंबर क्वेश्चन दिया है, आपको ये क्वेश्चन पढ़ना है, पढ़ने के बाद आपको बताना है यहाँ पे आंसर क्या होगा। तो तेईस नंबर का आपका आंसर यहाँ पे डी नंबर हो जाएगा। कुछ भी निश्चित रूप से कहने के लिए यह जानकारी पर्याप्त नहीं है। इसके बाद देखिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया है, ग्रीष्मकाल में जल को मिट्टी के बर्तन में रखने पर किस परिघटना के कारण वह ठंडा हो जाता है? तो आपको इसमें आंसर बताना है। जैसे कि आप जानते हैं गर्मी में जब भी आप घड़े मटकी में पानी रखते हैं तो क्यों ठंडा रहता है, आपको ये बताना है। तो ये आपका क्या होगा, इसमें यहाँ पे बाष्पन आपका इसमें सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे इसे पढ़कर आपको जो है पच्चीस से लेकर आपको सत्ताईस तक का उत्तर देना है, तो इसे पढ़ लीजिएगा। इसके बाद चलिए आपको आंसर बताते हैं। तो आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा, देखिए क्वेश्चन नंबर पच्चीस का आंसर यहाँ पे, एक वन्य जीव फोटोग्राफर शेरों के सफल शिकार की फोटो खींचना चाहता है। जंगल में वृत्त द्वारा चिन्हित किस क्षेत्रों में उसे इस तरह की फोटो मिलने की सबसे ज़्यादा संभावना है? तो आपको इसे बताना है ए बी सी डी, आपका कौन सा होगा। यहाँ पे ऑप्शन दिया है ए बी सी डी, आपको इसमें आंसर पच्चीस का करना है ए नंबर, यानी आपका जो है पहला वाला इस क्षेत्र में सबसे ज़्यादा मिलने की संभावना है, ठीक है, शेरों की। इसके बाद क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेंटी सिक्स में दिया है, अगर बीस से पच्चीस किलोग्राम वाले वजन वाले शिकार होने वाले जानवर जंगल में घट जाएँ तो किस परभक्षी की संख्या घटने की सबसे अधिक संभावना है? तो आपको इसमें आंसर सी नंबर पर लगाना है, तेंदू की बात कर रहा है, तो इसकी आपकी जो है छब्बीस, बीस से पचास किलोग्राम तक इसकी क्या होती है, आपका वजन होता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पे नेक्स्ट क्या है, ट्वेंटी सेवन दिया है, आपको यहाँ पे पढ़ना है अन्य जानवरों की तुलना में लकड़बग्घा इनमें से किस जानवर का शिकार कर सकता है, सबसे अधिक संभावना वाले विकल्प को आपको चुनना है। तो 27 का आपके यहाँ पे सी नंबर हो जाएगा, क्या हो जाएगा इसमें जेब्रा 175 किलोग्राम हो जाएगा। इसके बाद 28 नंबर क्वेश्चन आपको पढ़ना है, इसके बाद आपको आंसर यहाँ पे बताना है। तो आपको इसमें से क्या बताना है, इसे सबको आप पूरा का पूरा आपको पैराग्राफ यहाँ पे पढ़ लेना है।
पढ़ने के बाद आपको यहाँ तक क्वेश्चन बताना है, इनमें से कौन सा प्रभाव दिखने की सबसे अधिक संभावना है, आपको इसमें आंसर करना है। 28 में आपका डी नंबर इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा, वास्तविक प्रयोग होने तक इनमें से किसी प्रभाव की संभा-, समान संभावना है। इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे 29 नंबर का क्वेश्चन इसमें दिया गया है, ये आपको पढ़ लेने हैं। पढ़ने के बाद आपको यहाँ पे आंसर आपको यहाँ पे करना है। क्वेश्चन क्या पूछा गया है, इस आलेख के आधार पर डिब्बे एक्स और वाई के बारे में कौन सा कथन हो सकते हैं, आपको यहाँ पे आंसर करना है। 29 में आपका यहाँ पे आंसर सी नंबर हो जाएगा, आपका केवल पी और आर यहाँ पे सही आंसर होगा। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर 30 में आपको इसे अवलोकन करना है, पढ़ना है इसके। इसके बाद आपको यहाँ पे आंसर बताना है इस वर्णन को जांचने के लिए उसे क्या करना चाहिए, तो आपको यहाँ पे आंसर आपका लगाना है। 30 में आपका सही आंसर होगा सी नंबर, यानी कि किसी और दिशा में पानी को गर्म करना चाहिए। इसके बाद चलते हैं आपका यहाँ पे 31 क्वेश्चन दिया है, इस क्वेश्चन को आपको पढ़ना है। यह एक समतल दर्पण है, आपको इसमें देखना है, ये सभी आपको पढ़ना है। इसके बाद बताना है आपको दर्पण द्वारा सूर्य की सीधी रोशनी दीवार पर परिवर्तित हो रही है, इनमें से किस चित्र में उस परिवर्तन को सही तरीके से दिखाया गया है, आपको आंसर इसमें बताना है। तो आपका इसका correct answer A B C D इसमें से क्या हो जाएगा, तो आपका 31 का आंसर इसमें डी नंबर होगा, आपका ये क्या होगा, आपका सही हो जाएगा। इसके बाद आपका यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन 32 नंबर दिया है, आपको इसको पढ़ना है, अवलोकन करना है इस पूरी जानकारी को। इसके बाद इसमें क्वेश्चन बताना है कि इन दो जनजाति के आहार जो अंतर है उसके बारे में राणा ने चार संभावित कारण बताए, इनमें से किस कारण को जांचने के लिए किसी भी और जानकारी की आवश्यकता नहीं है, आपको इसमें आंसर बताना है। तो डी आपका 32 नंबर का क्वेश्चन का आपका आंसर यहाँ पे डी नंबर हो जाएगा। समुद्र के तट पर रहने वाले लोग भोजन प्राप्त करने के लिए समुद्र पर ज्यादा निर्भर करते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पे 33 में दिया है, आपको इसे पढ़ना है, पढ़ने के बाद आपको यहाँ पे आंसर निकालना है। तो क्वेश्चन पूछा गया है, अगर एल्बर्ट का दावा सही है तो डेविड इसमें से क्या देख पाएगा, उसने समान स्थिति में गुब्बारा क्यों इस प्रक्रिया को दोहराया है, तो आपको आंसर यहाँ पे बताना है। तो देखिए ए बी सी डी में आपका यहाँ पे आंसर 33 नंबर क्वेश्चन का आपका आंसर क्या हो जाएगा, आपको लगाना है बी नंबर पर, ठीक है, यानी कि गुब्बारा पी की तुलना में गुब्बारा क्यू से ज़्यादा ज्वाला कम गति की हवा में बुझ गई। इसके बाद देखिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है यहाँ पे प्यारे बच्चों, यहाँ पे आपका 34 नंबर, किसी कोशिका के राइबोसोम अंगक को निकालने पर क्या परिणाम होगा, आंसर आपको 34 का यहाँ पे करना है बी नंबर, यानी आपका इसमें सही आंसर क्या होगा, यहाँ पे आपको इसके आधार पर आपको बताना पड़ेगा, इसमें प्रोटीन के निर्माण रुक जाएगा, आपको ये बताना है। इसके बाद देखिए 35 नंबर है, आपको जो है इसे अच्छे से पढ़ना होगा, पढ़ने के बाद इसमें आपको आंसर करना है। क्वेश्चन क्या पूछा गया है, यश ने जो देखा उस बात को वर्णन इसमें से कौन सा कथन किया गया है, आपको इसमें बताना है। तो आपको इस आधार पर आपको आंसर बताना है। आपका 35 का यहाँ पे आंसर ए नंबर हो जाएगा, यानी कि पेड़ों की छाया के कारण मुख्य सड़क पर गली में वाष्पन की दर अलग थी, आपको यानी कि ये भी आपका सही होगा, इसके साथ आपका सेकंड वाला भी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है। इसलिए आपका आंसर यहाँ पे केवल पी और क्यू यहाँ पे सही आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है। चलते क्वेश्चन नंबर आपका नेक्स्ट है, क्वेश्चन दिया, हृदय के ऑपरेशन के दौरान हृदय में मस्तिष्क को संदेश पहुंचाने वाली तंत्रिकाओं की आपूर्ति कट जाने के बाद मानव हृदय स्पंदन करता रहता है। आपको आंसर लगाना है थर्टी सिक्स में आपका डी नंबर सही हो जाएगा। मानव हृदय में मायोजेनिक हृदय है जिसका स्वयं का पेस मेकर होता है, ठीक है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का वीडियो बहुत लंबी हो रही है, इसलिए आपको जल्दी जल्दी आंसर बताने की कोशिश लगातार कर रहे हैं। क्वेश्चन थर्टी सेवन में लिखा है, एक परमाणु के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है। आपको थर्टी सेवन का यहाँ पे डी नंबर लगाना है। परमाणु में बड़ी संख्या में परस्पर जुड़कर पदार्थ का निर्माण करते हैं जिसे हम देख, अनुभव या स्पर्श कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पे थर्टी एट में लिखा है, आवर्त सारणी के आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर समानता परमाणु का आकार क्या होता है, आपको बताना है। तो यहाँ पे थर्टी एट का आपका आंसर बी नंबर हो जाएगा, यानी कि आपका घटता है। इसके बाद देखिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या दिया है, थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन में आपका यहाँ पे दिया है, pentane C five H twelve के अणुसूत्र में कितने बंध हैं, आपको ये बताना है। तो आपको इसमें आंसर करना पड़ेगा सी नंबर आपका इसमें सोलह सह संयोजक बंध आपको इसमें बताना है। इसके बाद फोर्टी नंबर क्वेश्चन यहाँ पे दिया है, क्या हो, होता है जब एक अम्ल को एक क्षार में मिलाया जाता है। आंसर यहाँ आपको फोर्टी का करना है, आपको डी नंबर, यानी आपका लवण का निर्माण होता है। इसके बाद देखिए जल और जब अम्ल और क्षार जब मिलता है तो आपको लवण बनता है, ठीक है, जिसका पीएच मान सात होता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन का देखिए साबुन के अणु में होता है, आपको इसमें बताना है। तो आपको इसमें आंसर लिखना है जल रागी शीर्ष तथा जल विरागी आपका पूंछ होता है। इसके बाद फोर्टी टू नंबर क्वेश्चन यहाँ पे दिया है, एक विद्यार्थी के हाथ पर दुर्घटना सांद्र अम्ल की कुछ बूंदें गिर जाती है तो उसे क्या करना चाहिए, आपको इसमें आंसर बताना है। तो बयालीस का आपका आंसर बी नंबर हो जाएगा, हाथ को जल की अधिक मात्रा से धोएं तथा सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का पेस्ट लगा लें। इसके बाद 43 नंबर क्वेश्चन इसमें निम्नलिखित में से नाइट्रोजन किस जैव अणु में पाया जाता है, आपको इसमें नाइट्रोजन की बात पूछा गया है, डीएनए, प्रोटीन या फिर आरएनए या फिर सभी में पाया जाता है। आंसर आपको यहाँ पे तैंतालीस का आपको बताना है डी नंबर, यानी इन सभी में पाया जाता है। इसके बाद आपका यहाँ पे फोर्टी फोर नंबर क्वेश्चन क्या दिया है, यहाँ पे लिखा है इंसुलिन मानव शरीर में किस अंग द्वारा स्रावित होता है। आंसर आपको यहाँ पे बता देना है, 44 का आपका डी नंबर होगा, यानी अग्नाशय से, ठीक है, इंसुलिन पेनक्रियास से आपका स्रावित होता है। इसके बाद 45 नंबर आपका क्वेश्चन है, इसमें आपको बताना है आईओपीसी नामकरण बताना है इसका। तो आपका इसमें सही आंसर 45 का हो जाएगा डी नंबर, यानी ये एम नाइट्रो प्लीक्लोरोटालुइन है, ठीक है। इसके बाद देखिए आपका 46 नंबर क्वेश्चन इसमें दिया है, आपको बेंजीन का संरचना बताना है, इनमें से कौन सा है। तो बहुत सिंपल था क्वेश्चन आपका, यहाँ पे 46 का आंसर आपका सी नंबर हो जाएगा, यानी आपका ये क्या होता है आपका बेंजीन का सी सिक्स एच आपका सिक्स यहाँ पे इसका अणुसूत्र होता है सी सिक्स और आपका एच सिक्स, यही आपका दिया है। देखिए छह कार्बन है और इसमें छह हाइड्रोजन है, आपको ये बताना है। इसके बाद देखिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी सेवन है, इसमें पूछा है बिलीरुबिन किस में पाया जाता है, तो आपको बताना है कि बिलीरुबिन आपका जो है पित्त रस में पाया जाता है। इसके बाद देखिए फोर्टी एट नंबर क्वेश्चन, संकटकालीन हार्मोन किसे कहते हैं, तो आपको इसमें आंसर बताना है बी नंबर क्या हो जाएगा, एड्रीनेलिन को आपको है संकटकालीन हार्मोन कहते हैं। इसके बाद देखिए फोर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा समजात अंगों का उदाहरण है, आपको बताना है समजात होता है, ठीक है, तो आपको इसमें आंसर करना है 49 का आपका ए नंबर, यानी हमारे हाथ तथा कुत्ते के अग्रपाद, ये क्या होते हैं आपके समजात अंग होते हैं। 50 नंबर क्वेश्चन यहाँ पे दिया है, निम्नलिखित में से कौन सा पेशी ऊतक का आपका प्रकार है, आपको बताना है आंसर डी नंबर क्या हो जाएगा यहाँ पे उपरोक्त सभी, यानी रेखित, अरेखित और हृदय, ये सभी आपके जो है पेशी ऊतक का आपका प्रकार है। फिफ्टी वन नंबर क्वेश्चन में दिया है, जंतु जो सीधे शिशु को जन्म देते हैं उसे क्या कहते हैं? आपको आंसर 51 का बताना है, आपका जरायुज जंतु आपके कहलाएँगे। इसके बाद 52 नंबर क्वेश्चन दिया है, किसकी अनुपस्थिति कारण एक पादप कोशिका जंतु कोशिका से भिन्न है? आपको बताना है यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा कोशिका भित्ति के कारण, ठीक है। आपका जो है कोशिका भित्ति जो है पादप कोशिका में पाया जाता है, लेकिन जंतु कोशिका में नहीं पाया जाता है। इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे अगला क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, किसी चालक तार को खींचकर दूना लंबा कर दिया जाता है तो चालक का प्रतिरोध क्या हो जाएगा? तो देखिए आपका 53 का आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, चार गुना हो जाएगा, डबल हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका दिया है 54 में, अपवर्तन की घटना यदि आपतन कोण अपवर्तन कोण से बड़ा होता है तो संभवतः प्रकाश किरण प्रवेश कर जाती है। तो आपको इसमें बताना है ए नंबर आपका सही आंसर हो जाएगा, जल से कांच में 90 डिग्री यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो जाएगा। इसके बाद देखिए 55 पे क्या दिया है, क्रिया और प्रतिक्रिया बल कार्य करते हैं। तो आपको बताना है प्रतिक्रिया के विपरीत प्रतिक्रिया होती है, आपका न्यूटन का थर्ड नियम कहलाता है। इसलिए आपको बताना पड़ेगा कि यहाँ पे क्या हो जाएगा, 55 का आंसर यहाँ पे सी नंबर होगा, यानी कि अलग अलग वस्तुएँ विपरीत दिशा में जाती है। जैसे देखिए बंदूक आप जब गोली चलाते हैं तो गोली आगे जाएगा तो बंदूक आपका पीछे आपको धक्का देगा, ये होता है प्रत्येक क्रिया के विपरीत आपका प्रतिक्रिया। इसके बाद क्वेश्चन नंबर आपका 56 है, एक छात्र घर से स्कूल के लिए निकलता है और घर से तीन किलोमीटर दूर उसका क्या है, यहाँ पे घर से तीन किलोमीटर दूर उसका स्कूल है। स्कूल समाप्त होने पर घर वापस लौटा छात्र का विस्थापन कितना होगा, आपको ये बताना है। तो आपको बहुत सिंपल क्वेश्चन है, इसमें आपको छप्पन नंबर क्वेश्चन यहाँ पे आपको सी नंबर कर देना है, जीरो आपका विस्थापन हो जाएगा। इसके बाद देखिए आपका देखिए फिफ्टी सेवन देखिए यहाँ पे शुष्क बर्फ है, क्या बताना है, तो ठोस सीओटी आपका जो है शुष्क बर्फ कहलाता है, यानी आपका सी नंबर सही आंसर होगा। इसके बाद देखिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे अट्ठावन नंबर क्वेश्चन है, इसमें आपको आंसर करना है 58 नंबर क्वेश्चन में आपको सी नंबर करना है, दोनों पर समान बल होगा, इसे आप पढ़ लीजिएगा। इसके बाद 59 नंबर क्वेश्चन यहाँ पे दिया है, दो वस्तुओं का द्रव्यमान दुगुना करने और इनके बीच की दूरी चार गुना कर देने पर इसके मध्य गुरुत्वाकर्षण बल हो जाएगा। तो 59 में आपको बी नंबर आंसर लगाना है, पहले से आपका चौथाई होगा। 60 नंबर क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किस क्रियाकलाप में कार हो रहा है, आपको इसमें आंसर करना है। तो आंसर आपका ए हो जाएगा, ब्रेक लगाने पर कार का रुकना, ठीक है। इसके बाद देखिए आपको इकसठ नंबर क्वेश्चन को पढ़ना है, पढ़ने के बाद आपको जो है यहाँ पे आंसर बताना है। यह विश्लेषण बिल्कुल सही है, तो इसके लिए इनमें से कौन सा चीज तापमान पर प्रभाव नहीं करना चाहिए, आंसर आपको इकसठ नंबर क्वेश्चन करना है, सी इसका सही आंसर हो जाएगा गैसों का संगठन। इसके बाद आपका देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे बासठ नंबर का क्वेश्चन इसमें दिया है, एक यूनिट विद्युत ऊर्जा व्यय होती है, आपको आंसर इसमें बताना है। बासठ का इसमें सही आंसर आपका बी नंबर हो जाएगा, सौ वाट शक्ति वाले यंत्र को दस घंटे चलाने पर, ठीक है। इसके बाद देखिए तिरसठ नंबर का क्वेश्चन यहाँ पे दिया है, निम्नलिखित में से सरल रेखीय गति का उदाहरण है, तो आपको बताना है यहाँ पे पहला ही आपका जो है गुरुत्व के अधीन नीचे गिरने गिरती गेंद की आपकी गति जो है सरल रेखीय गति कहलाएगी। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है चौसठ नंबर, दो तंत्रिकाओं कोशिकाओं का संगम स्थल क्या कहलाता है, तो आपको बताना है, आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा साइनेप्स कहलाता है। इसके बाद देखिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, निम्नलिखित में से मानव नेत्र के कौन सा भाग होता है, मानव नेत्र कौन सा भाग है, तो देखिए लेंस, कॉर्निया, आपका उपरोक्त सभी, तो जानते हैं आप क्या है, ये सभी भाग आपके आंख में पाए जाते हैं, ठीक है। रेटिना भी आपका पाया जाता है, तो देखिए कॉर्निया भी होता है, तो क्या होगा आपका ये करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद सिक्सटी सिक्स नंबर क्वेश्चन आपको छियासठ और सत्तर नंबर क्वेश्चन जो है आपको इससे पढ़कर आपको देना है, तो आप इसे पढ़ लीजिएगा। पढ़ने के बाद आपको यहाँ पे आंसर करना है। ये देखिए आप सब पढ़ेंगे, इसके बाद आपको आंसर भी लगाना है। तो आपका इसका आंसर 66 का हो जाएगा, देखिए बी नंबर हो जाएगा सही आंसर, यानी कि आपका पी और क्यू, यानी आपका ये भी आपका सही है और ये भी आपका सही है। इसके बाद देखिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया है, इसे आपको पढ़ना है। पढ़ने के बाद आपको इसमें क्वेश्चन क्या पूछा गया है, रेखा क्यू का परिणाम प्राप्त करने के लिए उसमें क्या किया होगा, तो आंसर आपको यहाँ पे कर देना है बी नंबर में, यानी कि बत्ती की चौड़ाई आपको बढ़ाना होगा। इसके बाद देखिए अड़सठ नंबर क्वेश्चन आपको दे दिया गया है यहाँ पे, मार्साली परिमाप का आपको भूकंप के बारे में बताया गया है, तो आपको इसमें क्वेश्चन बताना है, आंसर आपको ये बताना है कि हल्के भूकंप की स्थिति में इनमें से किस जगह मार्साली परिमाप सबसे कम काम आएगा, तो यहाँ पे आपका आंसर जो है सी नंबर होगा, बजारा जनजाति वाले एक मरुस्थल में, ठीक है। इसके बाद देखिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे उनहत्तर नंबर क्वेश्चन यहाँ पे दिया है, आप इसे पढ़िएगा। पढ़ने के बाद आपको यहाँ पे आंसर बताना है कि अगर दोनों बत्तियों के साथ में दीप्त किया जाए तो पी और क्यू पर छायाओं का रंग क्या होगा, आपको यहाँ पे बताना है। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे पहला वाला होगा, यानी कि यहाँ पे छाया पी में आपका नीली और छाया क्यू में आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे आपका लाल होगा। इसके बाद आपका लास्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया है, इसे आप पढ़ लीजिएगा। पढ़ने के बाद आपको यहाँ पे आंसर करना है, ठीक है। यहाँ पे आंसर आपको ये लगाना है कि इस निष्कर्ष की वैधता जांच करने के लिए चा-, चित्र चार में कौन सा परिवर्तन करना सबसे उचित रहेगा, आपको बताना है। तो यहाँ पे आपका लास्ट क्वेश्चन का आंसर आपका यहाँ पे डी नंबर हो जाएगा, यानी आपका ये आपका सही आंसर होगा। तो देखिए हमने यहाँ पे सत्तर क्वेश्चन के हल कर लिए हैं। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को दिल से लाइक करिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
अब अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ स्कैम करो या फिर महफिल जमाओ, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।